Welcome dear friend, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका Pal pal real vlog में। मैं हूं बबीता, आ गई हूं छोटे छोटे से टिप्स लेकर आप सभी के लिए। आशा करती हूं आपको पसंद आएंगे। सबसे पहली टिप्स है हमारी बटन को लेकर। हमारे पास अक्सर बटन होते ही हैं और मैं तो बटन आ, मतलब स्टोर करके रखती हूँ ताकि भविष्य में ज़रूरत पड़े तो काम में आ जाए। तो क्या होता है, जब हम बटन रख देते हैं तो बटन मिलते नहीं हैं और इधर उधर बिखरे फिरे रहते हैं, हम किसी डिब्बे में भी रखते हैं तो। तो आप देखिए इस तरीके से एक सेफ्टी पिन लीजिए और इसमें जितने भी आपके पास बटन हैं वो सब इसमें रख दीजिए और ये आराम से आपको एक ही जगह पर मिल जाएंगे। तो मेरे पास कम बटन है अभी यहाँ पर मैं आपको, लेकिन मैं इसमें इस तरीके से डालकर सेफ्टी पिन में आपको दिखाती हूँ। इसकी अगली टिप्स है स्केच पेन को लेकर। हमारे बच्चों के पास स्केच पेन होते हैं और मैं तो बहुत ज़्यादा खरीद के देती हूँ इन्हें, लेकिन इनका क्या है, कैप इधर गया तो जो स्केच पेन होता है उसका जो कलर उड़ जाता है और वो फिर इधर उधर बच्चे फेंक देते हैं। तो मेरे घर में स्केच कलर बहुत ही ज़्यादा मतलब बेकार करते हैं बच्चे, तो उसके लिए मैं आपको एक टिप शेयर करने जा रही हूँ। तो यहाँ पर हमें ले लेनी है एक टेप और एक टेप की सहायता से हम जो है इन जो स्केच के कैप होते हैं ना, इनको एक जगह शेव करेंगे। तो मैंने ये टेप फैला दी है अच्छे से और यहाँ पर मैं स्केच पेन इसमें रखने जा रही हूँ और हमें इस तरीके से इसमें रखना है ताकि इसमें बस कैप जो कैप चिपकना है इस टेप से, स्केच पेन जो है वो चिपकाना नहीं है। तो बस इसे उठाकर हम दो तीन फोल्ड में कर देती हूँ। तो ऐसा करने से दो फोल्ड हम करेंगे तो ये थोड़ा सा मजबूत हो जाएगा और फिर हम इसे कट करके आसानी से निकाल देंगे। तो ऐसा करने से ये होगा कि बच्चे जब भी स्केच पेन यूज में लेंगे तो वो आराम से निकाल लेंगे, लेकिन ये जो इसके कैप हैं ये सारे इस टेप के अंदर सेट रहेंगे तो ये खोए नहीं जाएंगे और जिससे हमारे बच्चे कलर भी बेकार नहीं करेंगे। तो बस ये जो फालतू टेप है इसे मैं काट कर अलग निकाल देती हूँ और जो ये कैप हैं इसी में लगे रहेंगे और जब ज़रूरत पड़ेगी बच्चे इसमें से स्केच पेन निकाल कर अपनी ड्राइंग कर लेंगे। तो इससे पेन भी नहीं ख़राब होंगे स्केच पेन ये, और इनके कैप भी कहीं गुम नहीं होने वाले हैं और ये निकल कर इधर उधर गिरेंगे भी नहीं। तो कैसी लगी टिप्स आप मुझे ज़रूर बताइएगा। आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करके घंटी को ऑल पर सेट ज़रूर कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई हेल्पफुल वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। इसकी अगली टिप्स है दरवाजे को लेकर। अक्सर क्या होता है, जब हम दरवाज़ा खोलते हैं बंद करते हैं अक्सर रात के वक्त, तो ये जो ना खटखट बहुत ज़्यादा होता है, मतलब आवाज़ होती है इसकी, और रात में शांति होती है तो कुछ ज़्यादा ही आवाज़ दरवाजे की होती है। तो हमें इसके लिए क्या करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। हमारे पास जो होती हैं कपड़े में लगाने वाली चुटकी, वो आप जो है ना दरवाजे की चौखट पे लगा दीजिए। इस तरीके जो दरवाजे की चौखट होती है ना तो इसमें लगा दीजिए। फिर आप जब दरवाज़ा बंद करेंगे ना तो ये दरवाज़ा है ना तो चुटकी से सट जाएगा, यानी कि भिड़ेगा, लेकिन ये चौखट से नहीं भिड़ेगा। तो फिर क्या होगा कि आवाज़ भी नहीं करेगा और ये मतलब ज़्यादा हल्ला गुल्ला नहीं होगा। तो इस तरीके से आप भी इस चुटकी को लगा सकते हैं। इसकी अगली टिप्स है Hair color से रिलेटेड। अक्सर क्या होता है, हम Hair color लगाते रहते हैं, भी मैं लगा लेती हूँ, मैं लगाती हूँ क्योंकि मेरे बाल वाइट होने लगे हैं तो मुझे इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो हमें क्या करना है, आप ध्यान से देखिएगा मैं क्या करने जा रही हूँ। यहाँ पर यहाँ पर मैंने ली है ये वैसलीन और इस वैसलीन को मैं इस कंघी में नीचे की साइड में लगाने वाली हूँ। इस तरीके से देखिए, ऊपर की साइड में मैं इसे नहीं लगा रही हूँ, मुझे केवल नीचे नीचे इसमें लगाना है। ये मैं इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि जब हम कलर करते हैं तो हम अपने बालों में कंघी तो करते ही करते हैं और जो कंघी होती है, कंघी में कलर बैठ जाता है, यानी कि फंस जाता है और उससे हमारे जो hair foll होते हैं बाद में ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और वो क्यों बढ़ जाते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। इससे पहले मैं जो ये वैसलीन लग गई है ब्रश में फालतू, ये मैं अपने हाथ पर लगा लेती हूँ ताकि जो ये डाई का कलर लगा है हमारे हाथ पे आसानी से उतर जाए। तो या तो फिर आप इस तरीके से बत्ती जो होती है हमारे पास पूजा वाली, ये आप कंघी के दांतों में फंसा सकते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप रुई ले सकते हैं, रुई आप इस कंघे में लगा सकते हैं। तो मैंने कंघे में वैसलीन इसलिए लगाई थी ताकि कंघे में जो कलर लगेगा हमारा डाई का वो यानी कि रुके ना, उसमें फंसे ना। जब हम कंघे को वॉश करें तो वो आराम से कलर निकल जाता है। तो यहाँ पर इसलिए मैंने इस कंघे में वैसलीन लगाई थी, ऊपर की साइड में नहीं लगानी क्योंकि वो आपको पता ही है कि जब भी हम कलर करते हैं बालों में तो तेल वगैरह हमारे बालों में नहीं होना चाहिए, तो वैसलीन केवल इसमें नीचे की तरफ ही रह जाएगी। और आप इस तरीके से देखिए ये रुई लगा सकते हैं, जैसे मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ। तो ये हमें ना इस कंघी के जो दांते होते हैं इसमें फंसा देनी है। अगर थोड़ी बहुत वैसलीन कंघे में दांतों में ऊपर की तरफ लग भी गई होगी तो इस रुई की सहायता से वो नीचे चली जाएगी। तो और जो इसका कलर हम लगाने वाले हैं अपने बालों में वो भी आराम से निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने इसमें कंघी में रुई अच्छे से फंसा ली है और फिर मैं आपको इसका यूज भी करके दिखाने वाली हूँ कि ये कैसे वर्क करती है और कितना अच्छा ये वर्क करने वाली है। तो यहाँ पर मैंने कलर ले लिया है अपने बालों में लगाने के लिए। तो वाइट बाल हैं वे छुपाने तो पड़ेंगे ही। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं वैसलीन लगा लेती हूँ अपने माथे पर, कान पर, गले पर और पीछे गर्दन पर। ये इसलिए लगा रही हूँ मैं ताकि जब मैं अपना कलर लगाऊँ बालों में तो जो ये डाई है इधर उधर लग जाती है वो अच्छे से छुट जाए, रिमूव हो जाए। ऐसा करने से जो डाई होती है वो छुट जाती है जो हमारी स्किन पर लगती है। तो अगर आप भी इस तरीके से डाई करेंगे और आपके माथे पर या कान वगैरह पर कहीं लग जाती है तो आप वैसलीन का यूज़ ज़रूर करें, इससे जो डाई लग जाती है स्किन पर वो तुरंत रिमूव हो जाती है। तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी पोलोथीन बांध रही हूँ अपने हाथ पर, यानी कि चूड़ियों में फंसा लेती हूँ। वैसे तो मेरे हाथ में लग ही गई थी थोड़ी बहुत तो, लेकिन चलो फिर भी याद आई तो मैंने पोलोथीन हाथ में पहन ली। अब देखिए मैं आपको यहाँ पर लगा के दिखा देती हूँ इस डाई को। दूसरे हाथ में भी लगा लेती हूँ मैं, ताकि हाथ ना काले काले अच्छे लगते नहीं हैं। तो यहाँ पर देखिएगा मैं लगा लेती हूँ और फिर हम इस कंघे का यूज जो बताने वाली हूँ वो भी बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर देखिए जैसे मैं अभी डाई कर रही हूँ तो यहाँ पर मैं कंघी भी करूँगी, डाई करने के साथ साथ कंघी भी की जाती है। तो उसमें जो मैंने वैसलीन लगाई है नीचे की तरफ रहेगी तो वो कंघे में कलर को रुकने नहीं देगी। ये देखिए, और जो कलर अभी लगने वाला है तो वो रुई के ऊपर लगेगा, तो इसमें नीचे जाके कलर नहीं बैठता, क्योंकि हम जब भी कंघी को धोते हैं तो सही से धोते नहीं हैं, उसमें थोड़े बहुत पार्ट डाई के रह जाते हैं, जिससे बाद में जब हम हेयर अपने वॉश कर लेते हैं और दोबारा से हम कंघी अपनी करते हैं तो हमारे बालों में कलर लग सकता है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको इसी रुई से पोंछ कर दिखा रही हूँ, जो भी इसमें डाई लगी है तो वो इस रुई से मैंने निकाल दिया और हमारा कंघा साफ़ सुथरा क्लीन बना हुआ है। यहाँ पर देखिएगा बिल्कुल मैंने रुई से पोंछ को दिखा दिया आपको इस कंघे को, ये बिल्कुल क्लीन हमारा कंघा है। तो अगर हम नॉर्मल पानी से भी ऐसे धो देंगे तो भी हमारा कंघा साफ़ सुथरा हो जाएगा। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।